नमस्कार जंजवार में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे जो महत्पूर्ण मुद्दा इस वक्त चाया हुआ है हर और कोरोना वाइरस को लेकर कोरोना वाइरस को लेकर आपको तरह तरही खबरें और हर एंगिल से खबरें मिल रही है लगातार और लोगों की परिशानी इस वक्त सबसे बड़ी दिक्कत है लॉंगडाउन के बाद खास्त और से गरीब लोगों के परिशानी की जो migrant laborers हैं, जो ध्यारी मजदूर हैं, जो अपने घरों की और भाग रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि उनका आगे क्या होगा क्योंकि कामधंदा चिन गया और रहने के लिए जगे नहीं है तो इस तरह की खबरें हम लगातार आपको जंजवार पर भी दिखा रहे हैं और बता भी रहे हैं आपर लेकिन आज जिस मुद्दे की में बात करूँगा वो इससे थोड़ा हट कर है और इस माइने में एहम है कि हम थोड़ा आउट अफ दे बॉक्स सोचने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें सरकार का जो रोल है और सरकार की जो कह सकते हैं चतुराई है जिससे वो हमेशा हम पर साशन करना चाहती है उसको भी पकड़ने की कोशिश करेंगे जिसको अभी अभी जज़वार में हमने कुछ दिन पहले उजागर भी किया था उसका में जिक्र करूँगा तो मैं किस बात का जिक्र कर रहा हूँ? मैं बात का जिक्र कर रहा हूँ कि कैसे electronic surveillance यानि digital surveillance जो है वो क्या इस तरह की महामारी से भविश्य में लड़ने में हमें मदद कर सकती है? हम बहुत लंबी चोड़ी बात नहीं करेंगे कि ज्यादातर बातें दूसरे मुद्दों पर जो हो रही है उनको हम यहाँ दोहराएंगे नहीं वो आप तक लगातार पहुची रही है। हम उसके बहाने हम आज बात करते हैं सरकार नजर रखने की कोशिश तो कर रही है लेकिन क्या इस तरह की एक का जो अगर आप लाइफ सर्विलेंस कर ही रहे हैं तो उससे क्या कोरोना जैसी महामारी को रोक सकते हैं। अब ही कुछ तिन पहले एक आर्टिकल छपा फिनेशल टाइम्स में जो जहां दुनिया के जाने मारे लेखक और हिस्टॉरियन जो है यूवल नौवा हरारी जो यूरेशलम इनिवस्टी में पढ़ाते हैं। उन्होंने ये कहा आर्गू किया कि अगर स्मार्ट फोन की जरीए जो आपके पास स्मार्ट फोन रहता है उसके जरीए अगर आप जब भी टैप करते हैं आपके हाथ का टेंपरेशर कितना है आपके शरील का टेंपरेशर कितना है और आपके दिल की धरकन कितनी है इस तरहे कि अगर जानकारिया सरकार को हर वक्त मिलती रहें तो क्या वो कोरोना जैसी महामारी के वक्त ये पता लगाने में मददगार नहीं होगा कि इस आदमी को बुखार है या अगर आपकी सर्विलेंस की जा रही है तो आप किस-किस व्यक्ति से मिल रहे हैं किस वक्त जाकर और ऐसा करते वक्त एक बड़ा सवाल खड़ा होता है और वो सवाल होता है निजिता का जिसको लेकर हम लगातार देखते रहे हैं समाज में आवाज उठती और जाहिर बात है और बहुत जायज सवाल है कि सरकार अगर इस तरह का डेटाबेस बनाएगी और इस तरह से नजर चाहे अगर मैं चाहता हूं कि मैं अपनी सर्विलेंस करवाऊं क्योंकि मुझे डर है कि इस तरह की महामारी में मैं बीमार पढ़ रहा हूं तो मेरे समाज को असर पढ़ सकता है इसलिए मेरी आप सर्विलेंस कर सकते हैं लेकिन जवाब देही के साथ यानि जितनी मेरी उनका पता लगे यह नहीं कि आप मेरी जो है हर चीज जिन्दगी में जाक रहे हैं और कानून का दुरूपयोग कर रहे हैं तो ऐसा तो तब ही हो सकेगा जब देश में एक सविदंशीन सरकार हो यह किसी एक पार्टी की बात नहीं है और सरकार जिम्मेदार हो सबसे बड़ी बात है और कानून में पुखता इंतजाम करें कि वो जो है इस तरह का दुरूपयोग ना होने दे और पूरी तरह से सरकार को जवाबने हैं बनाया जाए अगर दुरूपयोग होता है लेकिन समस्या यह है जो कुमार संभा शिवास्तव ने रिपोर्टिंग की थी उसमें उ दो नैशनल सोशल रिजिस्ट्री की नीव रखने वाले अधिकारी हैं उन्होंने ही यह सवाल उठा दिया था कि इसके दुरूपयोग होने के बहुत बड़े चांसे हैं तो इस वक्त जब पूरी दुनिया में यह कहा जा रहा है कि हम तक्नीक का जिम्मेदारी के साथ इस्त करना क्वाइरस आ जाए तो उस वक्त लड़ने के लिए हम कैसे तयार हों तो इन सवालों से निवटने के लिए हमें इस मामले में अपनी आख कान खोले रखने चाहिए कि और इस तरह के आउट अफ दो बॉक्स सोचने के लिए अपने को तयार करना चाहिए कि इस तरह टेक में जन हित में आपके लिए पीडियस देने के लिए तमाम चीजों के लिए जाहिर तोर पर उससे मामले ट्रांसपरेंसी आती है और प्रश्चाचार को रोपने मगद मिलती है इसको बहुत सारे लोगों ने स्वीकार किया है लेकिन सरकार RTI को फिर क्यों कमजोर कर रही है तो होगा इन कानून में अगर ला रही है डिजिटल कानूनों में उनमें सेवगार्ट समय देने होंगे और इसी बात को कहने के साथ हम आपका आज का यंक समाप्त करते हैं